Welcome to Shreeji food. मैं हूँ मनीषा ठक्कर। आज हम घर पर सर्दी ज़ुकाम में आरामदेह ऐसी अदरक की गोली किस तरह से बनानी है वो देखेंगे। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हमें इसके लिए 100 ग्राम अदरक लेना है, जिसे छील के इस तरह से छोटे टुकड़ों में कट कर लेना है। फिर अदरक के टुकड़ों को एक मिक्सर जार में डाल दे और फिर इसका पेस्ट बना दे। इसका पेस्ट बनाते समय इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं डालना है। तो इस तरह से इसका पेस्ट बन जाएगा। अब डायरेक्ट इसे यूज़ नहीं करना है तो एक कॉटन के कपड़े के ऊपर इस तरह से इसका पेस्ट निकाल ले और फिर उसे दबाते हुए उसका सारा पानी अलग कर दे। तो यहाँ पर ये वन थर्ड कप अदरक का पानी बनकर रेडी हुआ है। तो उसके हिसाब से हमें एक कप गुड़ लेना है। तो गुड़ का चूरा या फिर गुड़ को चाकू से कट करके यूज़ करें और फिर उसे एक फ्राई पैन में डाल दे। फिर इसी के साथ अदरक का रस भी इसमें डाल देंगे और फिर इसे स्लो टू मीडियम आंच पर अच्छी तरह से पका लेंगे। ये जो अदरक की गोली हम बनाते हैं वो बहुत ही Effective है। तो अगर आप मार्केट से कोई भी विक्स की या कोई भी गोली लाते हैं तो उससे अच्छा आप इस तरह से घर पर कम चीज़ों में और आसानी से घर में मिल जाने वाली चीज़ों से ये गोली बनाकर रेडी कर सकते हैं और आप इसे घर में छोटे बड़े सभी को दे सकते हैं। तो आप देख सकते हैं सारा गुड़ पिघल गया है और अब हम इसे लगातार चलाते हुए डार्क कलर का होने तक पकाना है। आप देख सकते हैं धीरे धीरे इसका कलर डार्क होने लगा है। अभी भी हमें इसे लगातार पकाना है। इस तरह से इसका कलर आ जाए, उसके बाद इसे चेक करना है। तो पानी में एक से दो ड्रॉप ये मिश्रण डालें। ये पानी में सेट हो जाना चाहिए तो अभी ये सेट नहीं होता है। इस तरह से ये पानी में मिक्स हो गया है, मतलब कि हमें इसे और पकाना है। तो इसी तरह से इसे और पकाते रहेंगे। तो चिक्की बनाने के लिए जैसे हम गुड़ को पकाते हैं, वैसा ही डार्क कलर का इसे पकाना है। थोड़ी देर के बाद फिर से इसे चेक करेंगे और गैस की आंच धीमी रख के इसे लगातार चलाते रहना है। अब इसका कलर डार्क हो गया है तो अब गैस बंद कर देंगे और पानी में जो मिश्रण हमने डाला था वो भी जब आप चेक करोगे तो वो इस तरह से कड़क हो जाएगा और इस तरह से वो टूटना चाहिए, मतलब कि ये गुड़ अच्छी तरह से पक गया है। तो गैस बंद करके आखिर में इसमें थोड़ा काली मिर्च का पाउडर डालें और थोड़ी हल्दी ऐड कर देंगे। अब इन दोनों चीज़ों को हम मिक्स कर लेंगे। हल्दी और काली मिर्च के पाउडर की क्वांटिटी आप अपने स्वाद अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं।
अगर आप इसमें पुदीने की भी फ्लेवर देना चाहते हो तो आप उसे अदरक के साथ ऐड करके पीस ले। अब इसमें से गोली बनाने के लिए आप इस तरह का कोई मोल्ड ले ले और अगर आपके पास मोल्ड नहीं है तो थाली में भी आप ड्रॉप रख सकते हैं। तो थोड़ा थोड़ा मिश्रण इस तरह से मोल्ड में डालना है। अब इसे सेट होने के लिए रहने देना है तो इसे बाहर ही सेट होने के लिए रहने देना है। जब ये गोली सेट हो जाए, उसके बाद आप इसे मोल्ड से बाहर निकाल ले और इसे आप एयर टाइट डिब्बे में भरकर रखें। ये बाहर ही डेढ़ से दो महीने तक अच्छी रहती है। तो आप भी इस तरह से ये अदरक की गोली बनाकर ज़रूर ट्राई करें। उम्मीद है आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आई होगी।